रीजनल ज्योग्राफी में आज हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। देखिए, हमने नॉर्थ अफ्रीका के बारे में हिस्ट्री, सोसाइटी, इकोनॉमी, पॉलिटिक्स, इन चीज़ों के बारे में अच्छे से पढ़ लिया है। सूडान और अफ्रीकन यूनियन का कंटेंट अभी बाकी है, हम उसे कवर करेंगे, लेकिन आज हम एक स्टेप आगे बढ़ेंगे। सूडान और अफ्रीकन यूनियन को हम डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में कवर करेंगे। आज हम आगे बढ़ रहे हैं तो आपको, मैंने यहाँ कुछ लिखा ही नहीं, अब लिख लेता हूँ आपको। हम Southwest Asia, west Asia यानी कि पर्टिकुलर मिडल ईस्ट से जुड़े हुए कॉन्टेक्स्ट पर डिस्कशन बताएंगे। तो टॉपिक बुक में इस नाम से Israel एंड इट्स नेबर्स। ये नेबर्स वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है जब हम Israel की बात करेंगे, माने जब हम ज्यूइश कल्चर की बात करेंगे। सबसे पहले शुरुआत Israel से करते हैं, उसके सराउंडिंग को भी हम समझ जाएंगे, दिक्कत की कोई बात नहीं। Israel कहाँ पर लोकेटेड होगा? अगर हम मैप पर देखें तो Israel मेडिटेरेनियन सी के ईस्टर्न शोर्स पे आता है। क्लियर है? ये देखिए, मैं आपके सामने अगर ये मैप रखता हूँ तो मेडिटेरेनियन सी के ईस्टर्न शोर्स पर ये जो कंट्री है that is Israel, that is Israel. ये जो कंट्री यहाँ से आ रही है, ये यहाँ तक, ये that one, it is Jordan, ये जॉर्डन है। लेकिन ये जो कंट्री यहाँ से यहाँ तक इस तरह से आ रही है, it is Israel. तो Israel मेडिटेरेनियन सी के ईस्टर्न शोर्स पर है। Israel अपने नॉर्दर्न हिस्से में लेबनान से टच होता है, यानी कि लेबनान से बॉर्डर शेयर करता है। Israel अपने ईस्ट में सीरिया और जॉर्डन से बॉर्डर शेयर करता है। Israel अपने साउथ में इजिप्ट से बॉर्डर शेयर करता है, क्योंकि हम ये जानते हैं कि सिनाई पेनिनसुला इजिप्ट का हिस्सा है। तो इसी कारण से Israel के नॉर्थ में लेबनान, ईस्ट में सीरिया और जॉर्डन, साउथ में इजिप्ट, Israel, और Israel के वेस्ट में मेडिटेरेनियन सी। यानी कि Israel कोई लैंडलॉक्ड कंट्री तो है नहीं, उसका एक प्रॉपर कोस्ट है अपना। इतनी बात क्लियर हुई? चलिए एक इमेज और दिखाता हूँ आपको मैं, उसे देख करके आपको ज़्यादा बेहतर समझ आएगा कि आप किस मुल्क की बात कर रहे हैं।
इस इमेज में उतना क्लियर तो नहीं दिख रहा है, लेकिन क्योंकि पहले दिन से ही हम इस इमेज को रेफरेंस में रख के पढ़ रहे हैं, तो हम नॉर्थ अफ्रीका से आगे बढ़ चुके हैं और अब हम स्टडी कर रहे हैं इस मिडल ईस्ट रीजन को। इस मिडल ईस्ट रीजन जिसमें Syria, Lebanon, Israel, Jordan, Iraq आया करता था, उसमें से हम Israel को पढ़ रहे हैं। मेडिटेरेनियन सी की कोस्टल कंट्रीज़ को, यानी कि ईस्टर्न मेडिटेरेनियन शोर से जो कंट्रीज़ टच हो रही हैं, उन्हें हम लेवांत भी कह देते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो Israel लेवांत का हिस्सा है, Israel मिडल ईस्ट का हिस्सा है, Israel वेस्ट एशिया का हिस्सा भी कहा जा सकता है। ओके, कई नाम, कई तरह से आप Israel को देखते हैं। ये है वो Israel. अब आपको एक इमेज दिखाते हैं जो कि चैप्टर से एसोसिएटेड इमेज है, आपको अपने चैप्टर में मिल जाएगी। वो इमेज क्या कहती है, ध्यान से देखिए। देखिए, जब हम Israel को देखते हैं इस इमेज के वाया, तो हमें ये दिखता है ये येलो येलो पार्ट जो है, ये इसको आप थोड़ी देर के लिए ऐसा समझ लीजिए कि ये जिस रीजन की हम बात कर रहे हैं, this whole region it is Israel, this whole region is Israel.
Yes.
तो ये कुछ ऐसा, तो देखिए यहाँ साफ दिखता है इजिप्ट है, यहाँ साफ दिखता है जॉर्डन है, यहाँ सीरिया है, यहाँ लेबनान है, और ये कोस्ट है, हमें नज़र आ रहा है।
Jordan है।
ये important region that is Tel Aviv, Tel Aviv जहाँ पर मेजॉरिटी ऑफ द कंट्रीज़ की एम्बेसीज हैं।
एम्बेसीज हैं यस सर।
और यहाँ पर देखिए जेरूसलम, जेरूसलम जैसे राजधानी बना लिया Israel ने अपनी, लेकिन मेजॉरली जो एम्बेसीज हैं वो तेल अवीव में हैं, वो जेरूसलम में शिफ्ट नहीं हुई।
जेरूसलम। तेल अवीव में। नहीं हुई यस।
ओके, तो ये सारा का सारा यहाँ पर ये Israel की तरह है। इसमें क्या दिखाना चाहता हूँ मैं, इस रीजन को देखिए तो Israel का जो ये कोस्टल एरिया है, ये एरिया, ये moderate type sea climate hold करता है और अधिकतर जनसंख्या यहाँ बसी भी हुई है, यानी कि relative to other parts of the country
Yes sir.
इस कोस्टल एरिया में टाइप सी क्लाइमेट एरिया में रेनफॉल ज़्यादा होता है। एक तो मेडिटेरेनियन सी के किनारे होने के कारण टेम्परेचर वाइज मॉडरेट रहता है, दूसरा रेनफॉल होता है तो एग्रीकल्चर बढ़िया हो सकता है, और ट्रेडिंग आउटपोस्ट भी यहीं पर लोकेटेड हैं, बंदरगाह हैं, व्यापार वाणिज्य के हिसाब से भी महत्वपूर्ण है। तो अधिकतर जनसंख्या का घनत्व इन इलाकों में मिलेगा आपको Israel के। लेकिन जैसे ही आप अंदरूनी इलाकों की ओर आते हैं और दक्षिण की ओर जाते हैं तो वहाँ पर आपको टाइप बी एरिड क्लाइमेट मिलता है। जैसे कि Israel के दक्षिण क्षेत्र में ये desert, that is Negev desert.
तो नेगेव डेजर्ट ये Israel में है, Israel के दक्षिणी इलाके में है। तो this one is the Negev desert, दिख रहा होगा आपको। लेकिन ये this region is important for Israel. कारण जब आप इस नेगेव डेजर्ट एरिया से होकर के नीचे की ओर जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Israel इजिप्ट के सिनाई पेनिनसुला के साथ लैंड शेयर कर रहा है और ये जो ब्लू कलर की वाटर बॉडी है ये अपर टिप है एक गल्फ का जिसका नाम है गल्फ ऑफ अकाबा। तो ये गल्फ ऑफ अकाबा के वाया अगर नीचे चले जाएं आप तो ये गल्फ ऑफ अकाबा रेड सी से कनेक्ट होती है, यानी कि Israel मेडिटेरेनियन सी से कनेक्टेड है via the western coastal strip और Israel रेड सी से कनेक्टेड है via the gulf of Aqaba और रेड सी के वाया Israel अरेबियन सी से कनेक्टेड है। सो देखिए Israel का संबंध कैसा बनता है। आप अरेबियन सी से यानी कि इंडियन ओशियन, आप अरेबियन सी से होकर के इंडियन ओशियन रीजन में एंटर करिए, आप वहाँ से रेड सी में एंटर करिए स्ट्रेट ऑफ बाब अल मंदेब होकर के, और रेड सी के वाया आप गल्फ ऑफ अकाबा में एंटर करिए और गल्फ ऑफ अकाबा से आप सीधा नेगेव डेजर्ट होते हुए आप चले जाएंगे मेडिटेरेनियन सी के ईस्टर्न कोस्टल एरियाज़ में, यानी कि दोनों ही वाटर बॉडीज़ को एक्सेस है Israel को। ओके, मेन चीज़ आस्पेक्ट क्या था, मैंने सी भी दिखा दिया, गल्फ ऑफ अकाबा भी दिखा दिया। Israel जैसी ड्राई कंट्री जो कि अमूमन सूखा इलाका है, पानी के सोर्सेज बहुत कम है, the fresh water regions are very very less. ऐसे में लाइफ किन चीज़ों पर निर्भर करती है, हमने देखा इस रीजन में फ़ाइट मेनली वाटर के लिए है, the fresh water agriculture के लिए, लाइवलीहुड के लिए और लाइफ के लिए वो ज़रूरी है। तो ऐसे में Israel की बात अगर हम करें तो ये आपको नज़र आ रहा होगा this region that is Sea of Galilee, this is Sea of Galilee, इसे सी ऑफ टाइबेरियस भी कहते हैं, सी ऑफ टाइबेरियस भी कहते हैं। इसके कुछ और नाम भी होते हैं, जब आप यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर क्लियर नज़र नहीं आया है, कोई बात नहीं, किनेरेट भी कहा जाता है, बट आप गैलीली और टाइबेरियस समझिए। तो Sea of Galilee, Sea of Tiberias, ये बहुत important fresh water lake area है, बहुत इंपॉर्टेंट। लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करिए कि ये जो सी ऑफ गैलीली है एग्जैक्टली ये सीरिया और Israel के बॉर्डर पर है, एग्जैक्टली सीरिया और Israel के बॉर्डर पर। तो ये सी ऑफ गैलीली को लेकर के बहुत लंबे समय तक सीरिया और Israel के बीच में कई तरह की प्रॉक्सी वॉर्स हुई हैं, स्पाइज वॉर हुई हैं और फिर क्लियर क्लियर एक फुल फ्लेज्ड पिच्ड बैटल भी हुई है, यानी कि एक प्रॉपर बैटल जंग हुई है सामने सामने से इस फ्रेश वाटर रिसोर्स को लेकर के।
ये फ्रेश वाटर रिसोर्स अगर चोक कर दिया जाए, अगर इसे चोक कर दे कोई कंट्री, कंट्रोल में ले ले, तो Israel की एग्जिस्टेंस पूरी तरह से थ्रेटेंड हो जाए। इसलिए ये Israel के लिए इतना महत्व रखता है, क्योंकि इसके अलावा फिर आप ऑब्जर्व कर लीजिए कि Israel में कहीं और कोई सोर्स ऑफ फ्रेश वाटर नहीं है। तो अगर Israel को कोई ख़त्म करना चाहता हो, सीधा तरीका था कि सी ऑफ गैलीलियो को कंट्रोल में लिया जाए, गैलीली को कंट्रोल में लिया जाए, और उसमें से निकलने वाली एक इंपॉर्टेंट रिवर, तो यहाँ से एक नदी निकल रही है, ये आप देख रहे हैं, ये नदी बॉर्डर बना रही है जॉर्डन और Israel के बीच में, लंबा बॉर्डर बनाते हुए।
गैलीली को कंट्रोल Israel के बीच
This is the Jordan river, this is the Jordan river. और ये जॉर्डन रिवर गैलीली सी से निकल करके जिस सी में जा रही है, this sea is a dead sea, this is a dead sea.
yes sir
इसे डेड सी इसलिए कहते हैं कि इसके सराउंडिंग में हायर एलिवेशन एरियाज़ हैं, इसके सराउंडिंग में हायर एलिवेशन एरियाज़ हैं, ये एक चीज़। और ये सी जो है, इस सी का जो लेवल है अगर वो देखा जाए तो जो सी लेवल होता है, हम जो एक एवरेज मीन सी लेवल लेते हैं ए एम एस एल, ये सी लेवल, सी लेवल से तेरह सौ फुट नीचे है।
नीचे
यानी कि आप जैसा पढ़ते होंगे कि, अ, पंजाब हर रेलवे स्टेशन पे लिखा होता है ये रेलवे स्टेशन समुद्र स्तर से इतने, इतने मीटर ऊपर या इतने फुट ऊपर। हमारे यहाँ मीटर चलता है तो अपन मीटरों में लिखते हैं कि पाँच सौ मीटर ऊपर। अगर आप ध्यान से देखें तो पहाड़ों की ऊंचाई भी तो किसी ग्राउंड से थोड़ी ना बताई जाती है, वो तो मीन सी लेवल से ही बताई जाती है कि अगर शिवालिक पंद्रह सौ मीटर की रेंज पे आ रहे हैं तो वो तो मीन सी लेवल से ही है ना, above the mean sea level. Okay, अब ऐसे में वो सी लेवल से ऊपर, ये सी लेवल से नीचे, क्योंकि जो सी है, सी है, कोई चीज़ उससे नीचे है तो उसका पानी उसमें घुस जाना चाहिए। वो इसलिए नहीं कि उसके और इसके बीच में ऊंचे एलिवेटेड एरियाज़ है ना, ऊंचे एलिवेटेड एरियाज़ है ना।
हम्म
ये बिल्कुल ऐसा है कि आप ऐसा देखें कि आपका जो बर्थडे केक है वो इतना मोटा है, बर्थडे केक इतना मोटा है, इतने मोटे बर्थडे केक को मैंने इतने तक पानी में डुबा दिया, पानी में डुबा दिया, मतलब अब वो बर्थडे केक का इतना ही हिस्सा पानी के बाहर है, इतना तो पानी में डूब गया, वो सी में डूबा हुआ है, उसके बाहर जितना वही है सी लेवल के बाहर वाला बर्थडे केक, लेकिन उस बर्थडे केक के बिल्कुल सेंटर में, वो बर्थडे केक के नीचे जो गत्ते की प्लेट रहती है, उसके सेंटर में मैंने बिल्कुल गत्ते की प्लेट तक एक पूरा केक निकाल दिया, होल कर दिया, कैविटी बना दी, कैविटी बना दी। तो अब उसमें मैंने इतना सा पानी डाल दिया। अब उस कैविटी में जो पानी है सराउंडिंग बाल्टी का जो पानी है उसके लेवल से भी ऊपर है, फिर भी कैविटी में नहीं आ रहा है, क्योंकि कैविटी में वो तब आएगा ना जब वो बचे हुए केक की इतनी वॉल को ब्रेच करेगा, तभी वो आके कैविटी में। तो वो जो केक के अंदर मैंने बिल बना दी, जिद्दां बांटे खेडन लगे पिल्ला बनाਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ है ना, बंटे खेलने के समय बिल बनाते हो, तो वो जो मैंने अंदर कैविटी बनाई उसमें पानी डाला है, वो सराउंडिंग बाल्टी के लेवल से नीचे है, सराउंडिंग बाल्टी के पानी के लेवल से नीचे है, लेकिन वो सी वाटर उसमें इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि जो केक की वॉल है वो अभी भी सी लेवल से ऊपर है इतनी, इसलिए पानी उधर से ब्रेच करके इधर नहीं आ रहा है। ऐसा होता होता है, ठीक है, ये मैंने बस आपको समझाने के लिए समझा दिया। तो चीज़ें बिलो सी लेवल भी होती है मेरे बच्चों, होती वो ज़मीन पर ही हैं पर बिलो सी लेवल है वो, फिर भी सी में नहीं डूबी हुई हैं, क्योंकि जिन रीजन्स में वो ऑक्यूपाइड हैं वो रीजन का जो एलिवेशन है सी से अबव होगा। ओके, तो ऐसे डेड सी 1300 फीट बिलो सी लेवल है। अब इस कारण से अगर देखा जाए तो उसका कोई आउटलेट ही नहीं है, उसमें से पानी निकल के कहीं जा नहीं रहा है, उसमें सिर्फ जॉर्डन रिवर का पानी आ रहा है पर उसमें से कहीं जा तो रहा नहीं। तो जॉर्डन नदी अपने आप ड्राई रीजन से फ्लो करके आती है। इमेजिन वो इतने ड्राई रीजन से जब फ्लो करके आती है, लो प्रेसिपिटेशन रीजन से, तो वो अप, उसके अंदर पूरे रास्ते भर में तो कोई ऐसी घनी वर्षाएँ नहीं हो रही हैं कि उस जॉर्डन रिवर के द्वारा जब मटेरियल इरोड करके अपने साथ लाया जाता है तो उस मटेरियल को डाइल्यूट करने के लिए भी उसे वर्षा का पानी मिलता रहे। तो जॉर्डन रिवर अपने साथ कई तरह के सॉल्ट और मिनरल्स लेकर के आती है और वो डाल देती है डेड सी के अंदर। इसी तरह से सराउंडिंग डेड सी के सराउंडिंग रीजन में जो सॉल्ट है, जो मिनरल्स हैं, वो भी डेड सी के पानी में घुलते रहते हैं, घुलते रहते हैं और आउटलेट कोई है नहीं, तो सॉल्ट और मिनरल्स आउटफ्लो हो नहीं सकते, वहीं कंसंट्रेट हो ही जा रहे हैं, हो ही जा रहे हैं, हो ही जा रहे हैं। ऊपर से हाई वेपोरेशन रीजन है और लेस प्रेसिपिटेशन रीजन है, तो इसलिए सॉल्ट कंसंट्रेशन पानी में बढ़ती जा रही है। यही कारण है कि कोई एक्वेटिक लाइफ जन्म नहीं ले पाती। सेलिनिटी का लेवल, नमक का, लवणता का लेवल इतना है कि कोई जल जीवन यहाँ पर होता नहीं, एक्वेटिक लाइफ नहीं होती है, इसलिए नाम डेड सी है। और सेलिनिटी इतनी ज़्यादा है, इसके कारण पानी की डेंसिटी इतनी ज़्यादा है कि आप उसमें लेट करके अखबार पढ़ सकते हो, आप डूबोगे नहीं। पानी काफ़ी डेंस हो गया ना सेलिनिटी बढ़ जाने के कारण। तो अक्सर आप नेट पे फोटो में दिखाएंगे तो कई लोग दिखा भी सकते हैं, कोई एक ऐसा पानी जिसमें आप लेट के अखबार पढ़ सकते हैं, वो डेड सी ही है। Okay, so it the reason is the high density, the reason is the high salinity.
Salinity.
बस इतनी सी बात है मेरे बच्चों, और तो कोई दिक्कत ही नहीं। देखिए नॉर्मल पानी में, नॉर्मल पानी में उंगली डालिए तो बिल्कुल भी ऑब्स्ट्रक्शन फील नहीं होती, लेकिन घनी घनी बिल्कुल घनी दाल के अंदर दाल बना करके उसमें डालिए तो फिर फील होता है ना कि कुछ इशू है।
कि कुछ तो ज़ोर लग रहा है, क्योंकि दाल जो घनी है उसकी डेंसिटी बढ़ गई ना, उसमें माल मत्ता कितना आ गया, density is equal to मार मास ओवर वॉल्यूम। ओके, तो वो जितना वॉल्यूम है उसमें मास कितना आ गया, मास माने मैटर कितना आ गया, दाल के दाने, नमक, मिर्च, ये वो फलाना तमकाना तड़का। अब इसी की बजाय आप एकदम सेमी सॉलिड सा सूजी का हलवा बनाइए, अब उसमें उंगली डालिए और ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन फील होगी क्योंकि वो और ज़्यादा डेंस है। तो इस तरह से डेंस, डेंस है due to the high amount of salt and minerals in the Dead Sea, due to the absence of the outlets from the Dead Sea, because it is the, it is below the sea level, 1300 feet below the sea level, so high level of salinity is there and it is resulting into the high density, so people can float over that. तो इसलिए पानी के जहाज़ जो हैं, जब वो जॉर्डन नदी से, अ, निकल करके डेड सी में एंटर करते हैं तो पानी के जहाज़ ऊपर उठ जाते हैं। जैसे ही पानी के, तो ये क्वेश्चन आता होता है कि वो जैसे ही नदी से डेड सी में एंटर हुए तो वो डे-, नदी के अंदर अगर इत-, इतना तक डूबे हुए हैं, डेड सी में एंटर होते ही ऊपर उठ जाते हैं। आई बात समझ में?
Yes sir.
वो ऊपर उठ जाएँगे। वो कारण यही है कि हाई डेंसिटी और हाई सैलिनिटी के कारण ये हो रहा है। क्लियर कहानी? चलें अब आगे पढ़ें। पेजेस में ये नहीं समझाया था, मैंने समझा दिया। इसको इतने से समझकर दिल में बसा लो, ऐसे ना मुझे तुम देखो, बस दिल में बसाओ, आगे चलो।
Yes.
तो ये जॉर्डन रिवर है, ये डेड सी है। अब पहले डेड सी कितना बड़ा था, हंसता खेलता हुआ, बाकी तो आपको पता ही है सब टूट रहा है, बिखर रहा है, सब टूट रहा है, बिखर रहा है। जो मैं कह रहा हूँ ये मेरी बातें नहीं हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग थी, आज चल रही है, चलेगी अभी, स्विट्ज़रलैंड के दावोस में, और उसमें इस बार का चर्चा का मुख्य केंद्र रहा एक टर्म, वो है पॉली क्राइसिस। और पॉली क्राइसिस का मतलब यही है कि विश्व भर के तमाम क्राइसिस अपने आप में एक दूसरे से इतने ज़बरदस्त वे में कनेक्टेड हैं कि उनका अकेले अकेले का जो इम्पैक्ट आएगा उसे जो सम करेंगे आप तो उसका जो असर है वो अलग, लेकिन इन सब के इंटर रिलेशंस के कारण जो असर आ रहा है, the whole effect is it, it is totally of different magnitude. So poly मने मैनी, क्राइसिस मने क्राइसिस। क्राइसिस उस समस्या को कहते हैं बेटा कि कोई एक प्रॉब्लम तब क्राइसिस बनती है जब वो ह्यूमन की वो एबिलिटी को चैलेंज कर लेती है जो एबिलिटी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की होती है। यानी कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी को यदि कोई प्रॉब्लम चैलेंज कर दे वो क्राइसिस हो जाती है।
वो आपके लिए क्राइसिस होने लगती है। ओके? और इस तरह से आज पॉली क्राइसिस दुनिया के सामने, गिरती हुई अर्थव्यवस्थाएँ, बढ़ती हुई महंगाइयाँ, बढ़ती हुई पॉलिटिकल इंक्रोचमेंट्स, बढ़ती हुई प्रोटेक्शनिस्ट मेजर्स, बढ़ते हुए एनर्जी क्राइसिस, उभरते हुए बाज़ारों से पैसा वापस खींच जाना, ये सब कुछ आपस में मिलकर के आगे आने वाले समय में भयावह दृष्ट दृश्य पैदा करेंगे। तो मैं वही बता रहा हूँ कि सब सब बिखर ही तो रहा है, बर्बाद हो ही तो रहा है। इसलिए आज कलेक्टिव होकर लड़ने की और ज़रूरत है, क्योंकि जब उस तरफ हमारे विरोधी पॉली हैं, हमारे क्राइसिस पॉली हैं, तो अब एक मुल्क की अकेली ताकत उनसे निपटने में तो अक्षम है। आपको भी पॉली होना पड़ेगा। आप सबकी कलेक्टिव एबिलिटी मिलकर के उसे बीट कर सकती है। अब चाहे वो इकोलॉजिकल रिस्टोरेशन हो, चाहे सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात हो, चाहे क्लाइमेट चेंज को कॉम्बैट करना हो, ग्लोबल वार्मिंग को रिड्यूस करना हो, चाहे फूड सिक्योरिटी को बढ़ाना हो, चाहे वर्ल्ड इकोनॉमिक डेवलपमेंट की स्टेबिलिटी को मेंटेन रखना हो, पॉवर्टी को घटाना, हंगर को घटाना, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को बढ़ाना, और आप हैरान हो जाएंगे ये सब रिवर्स मोड में है। Human development index reverse mode में है। आज हम उनसे लड़ रहे हैं जो पुराने दुश्मन थे। महंगाइयाँ पुरानी दुश्मन थी, नए दौर की तो दुश्मन है ही नहीं, बट आज हम उससे लड़ रहे हैं। Can you imagine? तो जब क्राइसिस पॉली है तो ताकत भी क्या होनी चाहिए? पॉली। इसलिए आज जुड़ने की और ज़्यादा ज़रूरत है, आज एक साथ आने की ज़रूरत है। ओके, तो ये जो डेड सी है ये भी आकार में घट रहा है, जॉर्डन नदी का पानी बट रहा है, सी ऑफ गैलीली निचुड़ रहा है, चुस रहा है, घट रहा है। इसे घटता हुआ दिखा देता हूं, आप कहेंगे बातें बहुत करते हैं, घटाते हुए दिखाते नहीं। ये देखो कैसा घट गया, बीच का रिश्ता टूट गया, दो हिस्सों में बढ़ गया, टुकड़े टुकड़े हो गया, एक नॉर्थ और एक साउथ डेड सी हो गया। ऐसे नाम दिए गए हैं, आप कहेंगे फिर ये अपने मन से दे रहे हैं, तो दिखा देते हैं। डेड सी का नॉर्थ, डेड सी का साउथ लिखा हुआ है मोटा मोटा। जो बोलते हैं फैक्ट से बोलेंगे, ओके, कुछ भी नहीं बोलेंगे कि कुछ भी बोल दिया। <laughs> ओके, चलो बेटा, कुछ समझ आ रहा है हम कौन सा पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ क्या रहे हैं आज हम?
Israel का डेड सी के बारे में।
क्या बात है यार, आज का तो अवार्ड इन्हीं को मिल गया। चलो आगे बढ़े। गैलीली सी, जॉर्डन रिवर और डेड सी, रिश्ता क्लियर? ये बताया है तो किसी कारण से बताया है। अब हमने कुछ बातें सुन ली, एक तो नेगेव डेजर्ट सुन लिया, एक तो गल्फ ऑफ अकाबा सुन लिया, एक सिनाई पेनिनसुला सुन लिया, रिवर जॉर्डन सुन ली, और हमें पता लग गई कहाँ से कहाँ बहती है। तो अब मेरा बच्चा सुभाष ये बताएगा कि ये जो जॉर्डन रिवर है ये सी ऑफ गैलीली भाई जैसा होगा, मुझे शेप एग्जैक्ट नहीं पता। सी ऑफ गैलीली से बह रही है, बहती हुई दिखा दी मैंने भाई, और ये आ गई डेड सी में। इसका वेस्ट बैंक बताओ कौन सा है, इसका पश्चिमी तट कौन सा है वेस्ट बैंक इसका?
वेस्ट बैंक सर इस साइड वाला।
हाँ मतलब मैं किधर लिखूं, मैं मार्कर मेरा यहाँ है, किधर लेकर के जाऊं, इधर लेके जाऊं कि इधर लेके जाऊं,
Yes west sir.
West Bank इधर लेके जाऊं?
Yes sir.
ये कैसे कहा आपने?
Sir मैं उस डायरेक्शन में खड़ा सर।
हाँ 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 सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो।
तो वहाँ से सर फिर मेरा फेस इस साइड था।
तो ये बच्चा ये कहना चाह रहा है कि जहाँ से नदी निकली है ये उधर ही खड़े हैं, उधर ही खड़े हैं। अब इसको नदी बना देते हैं, तो नदी, नदी का आता हुआ पानी, तो नदी ये डाउन स्ट्रीम है ना, ये डाउन स्ट्रीम, तो जिधर को किश्ती जा रही होती है पानी के बहाव के साथ, उस किश्ती में ऐसे बैठे होते हो ना आप, ये किश्ती नीचे को जा रही है, तो अब इस किश्ती का बहाव नदी के पानी के बहाव के साथ है, मतलब it is flowing down stream.
Yes.
तो अब इस नदी का राइट बैंक कौन सा हुआ? आपका राइट। इस नदी का राइट बैंक कौन सा हुआ?
आपका yes sir.
आपका right, Your right. तो this one is the right bank, it is the right bank. कभी उलझना नहीं लाइफ में, जिंदगी भर याद रखना। इधर से आ करके जो जुड़ रही हैं सब राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं,
Right bank tributary
किधर से भी आए, देखो है बड़ी तेज, इधर से आई, घुसी इधर आके रॉकेट की तरह, तो भी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। जिधर से भी आए, घुसी किधर से, मिली किधर से? आप कहेंगे पैदा तो इधर से हुई, पैदा हुई पर मिली कहाँ? ट्रिब्यूटरी तो वही है जो योगदान देगी, जो जल की कुछ बूंदें अर्पित करेगी।
yes sir.
निकली मुझे क्या लेना कहाँ से निकली। तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज वो होती है। तो राइट बैंक ये है, और जब मैं इधर से आ रहा हूं तो मेरे इस तरफ क्या है भाई, ये क्या है? वेस्ट ही है, तो वेस्ट बैंक भी फिर यही है, है कि नहीं?
Yes
और हर बार राइट बैंक वेस्ट बैंक होगा ऐसा जरूरी नहीं, राइट बैंक साउथ भी हो सकता है। राइट बैंक नदी इधर से निकली है, इधर से निकल के इधर को जा रही है, तो ये राइट बैंक है, तो इस बार वो साउथ है, इस बार वो साउथ है ना। नदी किधर से निकल के किधर जा रही है इस पे इफेक्ट करता है ना।
yes sir.
Right bank always वही रहने वाला है, साउथ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट उसके मुताबिक होने वाला है।
Yes sir.
जैसे अब नदी इधर से निकल के इस ओर जा रही है, तो राइट बैंक कौन सा है?
ये
ये राइट बैंक है। और ये दिशा वाइज, कार्डिनल डायरेक्शन वाइज, तो ये ईस्ट बैंक है।
ईस्ट बैंक है यस सर।
राइट बैंक को जिंदगी में पकड़ के चलना हमेशा, कभी दिक्कत नहीं आएगी। ओके, तो बाकी तो।